नमस्कार किसान साथियों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे chiku ki kheti की। चीकू फल हर किसी ने देखा भी हुआ है और इसका टेस्ट भी किया हुआ है। इसका आविष्कार साउथ अमेरिका में हुआ था, लेकिन भारत के अंदर कई राज्यों में इसकी खेती की जाती है, जैसे कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र या फिर गुजरात। चीकू की खेती के लिए सबसे बढ़िया मिट्टी होती है क्ले सॉइल, या फिर जिस मिट्टी के अंदर कैल्शियम की मात्रा अधिक होती हो। 6.0 से लेके 8.0 पीएच मान इसके लिए काफ़ी बेस्ट है। पंजाब, हरियाणा, राजस्थान के कुछ एरिया में इतना पीएच मान तो लगभग हर मिट्टी में मिल ही जाता है। ये जो आप वीडियो के अंदर पौधा देख रहे हो, ये अपने यहाँ लगा हुआ है। ये क्रिकेट बॉल वैरायटी है। वैसे तो हर राज्य या एरिया के लिए अलग-अलग वैरायटी है, आप कमेंट कर देना, अपना एरिया बता देना, वहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि आप अपने एरिया में कौन सी वैरायटी लगा सकते हो। चीकू को लगाने का सबसे बढ़िया टाइम है फरवरी टू मार्च या फिर अगस्त टू अक्टूबर। पौधा लगाते समय ध्यान रखें कि पौधे से पौधे की जो दूरी है वो एक कम से कम भी 9 मीटर होना आवश्यक है, और जो गड्ढे की गहराई है वो आप 1 मीटर तक रख सकते हो। खाद की मात्रा की बात करें तो किसान साथियों, अलग-अलग साल के हिसाब से यानी कि पौधे की उम्र के हिसाब से अलग-अलग इसकी जो खादें हैं वो दी जाती है। मैं आपको 1 से लेके 3 साल का जो पौधा है उसमें खुराक बता रहा हूँ। बाकी आपको जो ये चार्ट दिखाई दे रहा है आप इसमें आइडिया लगा सकते हो। गोबर वाली खाद आपको प्रयोग करनी है 25 किलोग्राम, यूरिया 200 से लेके 600 ग्राम, सिंगल सुपर फॉस्फेट 300 से लेके 900 ग्राम, और जो पोटास है वो अपनी 70 से लेके 200 ग्राम। आप ये जो चार्ट के अंदर एफ वाई एम देख रहे हो, ये अपना फार्म यार्ड मैन्यूर यानी कि गोबर वाली खाद या फिर जो अपनी जितनी प्रकार की खादें होती है आप इसको इस सारणी में रख सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ किसान साथियों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये जो चीकू लगा हुआ है अभी इसने फल उठा लिया है। ये अपनी करीब 10 से लेकर 15 दिन पुरानी वीडियो है, कोई ज़्यादा पुरानी नहीं है। और जो मिट्टी की कंडीशन है वो ठीक ठाक ही है, कोई ज़्यादा ऐसी अच्छी मिट्टी नहीं है। लेकिन इसके अंदर जो पानी है वो नहर का ही लगता है, जो कि मेरे को काफ़ी अच्छा लगा, क्योंकि ट्यूबवेल के पानी के अंदर कुछ एक जो अपने माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनकी कमी पाई जाती है। तो चीकू की खेती करने से पहले अगर आपके यहाँ ट्यूबवेल का पानी है तो एक बार पानी का टेस्ट ज़रूर करवा लें, और टेस्ट करवाने के बाद ही जो अपने माइक्रो न्यूट्रिएंट है, जिस माइक्रो न्यूट्रिएंट की पानी के अंदर कमी है, ताकि हम उसको पूरा कर सकें, हमारी जो फसल है वो बढ़िया हो सके। अगर फिर भी किसी भी किसान को कुछ पूछना हो तो कृपया करके कमेंट करें, वहाँ पर आपका रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। धन्यवाद किसान साथियों, मिलते हैं अगली बार एक नई वीडियो के साथ और एक नई जानकारी के साथ।